आज सुखके सूरज के उक्ते के साथ ही एक एक एतिहासे घटना भारत में हो गई है रिपोर्ट के जरीए आपको समझाते हैं इससे आखिर आज से क्या बदल जाएगा एक जुलाई से बदल जाएगी अपराध की कई दफाः क्योंकि देश में तीन नए आपराधिक कानून लागो हो रहे हैं इस बदलाओ को भारतिय न्याय प्रणाली के साथ ही पुलिसिंग में भी एक महत्वपूर्ण मोड के रूप में देखा जा रहा है नए कानून लागो होने पर आम आदमी, पुलिस, वकील और अदालतों के कामकाज में काफी बदलाओ होंगे सबसे पहले समझिए आखिर अंग्रेजों के जमाने के किन कानूनों को बदला जा रहा है इसी तरह 1998 में आए क्रिमिनल प्रोसीजर कोड यानी सीर पीसी की जगे भारतिय नागरेक सुरक्षा सहीता यानी बी एन एसस लेगी और 1872 में आए इंडियन एविडेंस एक्ट यानी IEA की जगे भारतिय साक्ष अधिनियम लागू हो जाएगा जिसे बी एससे कहा जाएगा इसमें दिल्चस्प पितथ ही ये है कि अपराद की धाराएं बदलने से न्याइक प्रक्रिया से लेकर फिल्मों और आपन्यासिक कथाओं में जिन धाराओं का जिक्र आप अब तक इस तरह के अपराद के लिए सुनते आए हैं वो सब बदल जाएंगी जैसे अब ठग 420 नहीं 316 कहलाएंगे मॉडर के लिए धारा 302 नहीं 103 के तहट सजा का प्रावधान होगा इसी तरह हट्या के प्रयास में 307 की जगह धारा 109 लगेगी इन नए कानूनों का असर एक जुलाई से पहले दर्ज किये मामलों ट्रायल और तहकीकात पर नहीं होगा एक जुलाई को होने वाले अपराद अब इनहीं नए कानूनों के तहट दर्ज किये जाएंगे नए कानूनों के लागू होने से कई मायनों में रहत मिलेगी खास कर महिलाओं और बच्चों के वरुत होने वाले अपराध के लिए सजाएं सक्त की गई हैं, वहीं मौब लिंचिंग जैसे अपराधों के लिए प्रापधान जोड़े गए हैं अब कहीं से उसको हम कहते हैं जीरो एफाई यार और जीरो एफाई यार कहीं से फाई यार अप लिखा सकते हैं अब जो आया है नया BNS, उसमें organised crime है, उसमें देश-द्रोव है, उसमें mob lynching है, बड़े से बड़े केस का तीन महिने में, उसको तीन साल में, बड़े से बड़ी केसMurda type case में, उसका disposal हो जाएगा, नयाय मिल जाएगा." नए कानून में जमाने के साथ हुए बदलाओं के दौर की छलक मिलती है, यानि ये ऐसे आधनिक रूप में हैं, जिनके तहट अग कोई भी व्यक्ती, पुलिस ठाना गए बिना, इलेक्ट्रोनिक संचार माध्यमों से घटनाओं की रिपोर्ट दर्ज करा सकता है, इससे केस दर्ज करना आसान होगा, साथी आडियो वीडियो यानि इलेक्ट्रोनिक तरीके से जुटाए जाने वाले सबूतों को प्रमुक करें, सोशल मीडिया अप्लिकेशन से इतनी आ रही है, हमारी इंफोमीशन जिस तरह से जा रही है, और हमारे डीप फिक जैसे जो वीडियो बन रहे हैं, उसमें उसको रोकने के लिए, इन सब बातों के लिए एक नए ऐसे कानून की जरूरत देश में थी, जो आज के इसलिए पुलिस, वकील और जजों को दोनों नए और पुराने कानूनों को याद रखना होगा, साथी लौज स्टूइट्स का काम भी पढ़ गया है, उन्हें दोनों कानूनों को पढ़कर याद करना होगा, तभी अदालत में वो अपना काम कर पाएंगे, हलाकि नए प्रदेश सरकारों के द्वारा लगभग साथ लाथ पुलिस कर्मियों को प्रशिक्षित किया जा चुका है इन तीनों अधनियमों में सीची टीनेस ही जो प्रक्रिया है उसमें भी वांशित सुधार उच्ची करण और संशोधन किया जा रहा है नए कानूनों के तहट एफाई आर के 90 दिनों के भीतर चारशित दाखिल करना ज़रूरी होगा और इसके साथ दिनों के भीतर कोट को आरोप तै करने होंगे यानि पहले जहां आदालतों में तारीख पर तारीख के चक्कर में नियाय का इंतिजार करती कई पीडियां खप जाती थी वहीं अब तुरेत नियाय का रास्ता मजबूत होगा आज सुभ़ के सूरज के उक्ते के साथ ही एक एतिहासे घटना भारत में हो गई है रिपोर्ट के जरीए आपको समझाते हैं इससे आखिर आज से क्या बदल जाएगा एक जुलाई से बदल जाएगी अपराध की कई दफार क्योंकि देश में तीन नए आपराधिक कानून लागो हो रहे है इस बदलाओ को भारतिय न्याय प्रणाली के साथ ही पुलिसिंग में भी एक महत्वपूर्ण मोड के रूप में देखा जा रहा है नए कानून लागो होने पर आम आदमी, पुलिस, वकील और अदालतों के कामकाज में काफी बदलाओ होंगे सबसे पहले समझिए आखिर अंग्रेजों के जमाने के किन कानूनों को बदला जा रहा है 1860 में आए इंडियन पिनल कोड यानि IPC की जगह भारतिय न्याय सहिता यानि BNS लेगी और 1872 में आए इंडियन एविडेंस एक्ट यानि IEA की जगह भारतिय साक्ष अधिनियम लागू हो जाएगा जिसे BNS से कहा जाएगा इसमें दिल्चस्प पितथ ही ये है कि अपराद की धाराएं बदलने से न्याइक प्रक्रिया से लेकर फिल्मों और आपन्यासिक कथाओं में जिन धाराओं का जिक्र आप अब तक इस तरह के अपराद के लिए सुनते आए हैं वो सब बदल जाएंगी जैसे अब ठग 420 नहीं 316 कहलाएंगे मर्डर के लिए धारा 302 नहीं 103 के तहट सजा का प्रावधान होगा इसी तरह हज्जा के प्रयास में 307 की जगह धारा 109 लगेगी इन नए कानूनों का असर एक जुलाई से पहले दर्ज किये मामलों ट्रायल और तहकीकात पर नहीं होगा एक जुलाई को होने वाले अपराद अब इनहीं नए कानूनों के तहट दर्ज किये जाएंगे नए कानूनों के लागू होने से कई मायनों में रहत मिलेगी खास कर महिलाओं और बच्चों के वरुत होने वाले अपराद के लिए सजाएं सक्त की गई हैं, वहीं मौब लिंचिंग जैसे अपरादों के लिए प्राबधान जोड़े गए हैं अब कहीं से उसको हम कहते हैं, जीरो एफाई यार और जीरो एफाई यार अप लिखा सकते हैं, अब जो आया है नया बिनस उसमें अर्गनाइज क्राइम है, उसमें देश द्रो है, उसमें माम लिंचिंग है, बड़े से बड़े केस का तीन महीने में उसको तीन साल में, ऐसे आधनिक रूप में हैं जिनके तहट अब कोई भी व्यक्ति पुलिस ठाना गए बिना इलेक्ट्रोनिक संचार माध्यमों से घटनाओं की रिपोर्ट दर्ज करा सकता है इससे केस दर्ज करना आसान होगा साथी आडियो वीडियो यानि इलेक्ट्रोनिक तरीके से जुटाए जाने वाले सबूतों को प्रमुक्ता दी गई है इन सब के कारण मामला दर्ज कराना आसान और तेज हो जाएगा साथी पुलिस की कर्रवाई भी तेज होगी घल्चस्प तत ये है कि एक जुलाई से पहले दर्ज हुए पुराने मामले पुराने कानून के तहत ही चलेंगे इसलिए पुलिस, वकील और जजों को दोनों ने और पुराने कानूनों को याद रखना होगा साथ ही लॉए स्टूरेंट्स का काम भी पढ़ गया है उन्हें दोनों कानूनों को पढ़ कर याद करना होगा तभी अदालत में वो अपना काम कर पाएंगे हलाकि नए कानून के लिए लाखों पुलिस कर्मियों को ट्रेनिंग दी गई है नयाएक मेजिस्ट्रेट, इमेल, समस, वाटसअप, मेसेज़ेस के आधार के भी मामले का संञ्यान ले सकते हैं, काम्गनिजस ले सकते हैं, कारवाई पतलिस कर सकते हैं वरतमान में भारत सरकार और पुलिस सरकारों के द्वारा लगभग साथ लाख पुलिस कर्मियों को प्रशिक्षित किया जा चुका है इन तीनों अधनियमों में CCTNS की जो प्रक्रिया है उसमें भी वांचित सुधार, उच्ची करण और संशोधन किया जा रहा है नए कानूनों के तहट FIR के 90 दिनों के भीतर 4 शीट दाखिल करना ज़रूरी होगा और इसके 60 दिनों के भीतर कोट को आरोप तै करने होंगे यानि पहले जहां आदालतों में तारीख पर तारीख के चक्कर में न्याय का इंतजार करती कई पीड़ियां खप जाती थी वहीं अब तुरित न्याय का रास्ता मजबूत होगा